दोस्तों, आज हम इस वीडियो में आपके साथ डिस्कस करेंगे SOHC और DOHC के बीच में क्या-क्या डिफरेंसेस होते हैं। SOHC का मतलब है single overhead camshaft और DOHC का मतलब है dual overhead camshaft. जैसा कि हमें पता है कि camshaft का इस्तेमाल हम राइट टाइम पर इंजन में इनलेट और एग्जॉस्ट वाल्व की ओपनिंग और क्लोजिंग के लिए करते हैं और camshaft को हम चैन ड्राइव, बेल्ट ड्राइव के द्वारा crankshaft की मदद से इसको रोटेट किया जाता है। अब बात करते हैं कि ये दोनों वाल्व मैकेनिज्म किस प्रकार से एक दूसरे से अलग हैं। इन दोनों वाल्व मैकेनिज्म की अगर बात करें, ये दोनों अपनी ज़बरदस्त परफॉर्मेंस के लिए जाने जाते हैं, लेकिन फिर भी इनके बीच में कुछ फैक्टर के आधार पर हम देखेंगे कैसे ये एक दूसरे से अलग हैं। ये डायग्राम अगर आप देखें, ये single overhead camshaft का है। जैसा कि नाम से पता चलता है सिंगल ओवरहेड मतलब कि इसमें हम इनलेट और एग्जॉस्ट वाल्व को ऑपरेट करने के लिए सिंगल camshaft का इस्तेमाल करते हैं। सिर्फ एक ही camshaft हम यूज करते हैं। और इसमें अलग से जो कंपोनेंट देखें, यहाँ पर ये रोकर आर्म इसमें लगी होती है। और जो dual overhead camshaft, dual मतलब कि दो, इसमें इनलेट और एग्जॉस्ट इन दोनों के लिए अलग-अलग इंडिपेंडेंट camshaft इस्तेमाल करते हैं। इनलेट वाल्व के लिए अलग camshaft होती है और एग्जॉस्ट वाल्व के लिए अलग camshaft होती है। मतलब कि इस केस में हम दो camshaft का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन इस केस में रोकर आर्म का इस्तेमाल नहीं किया जाता। और यहाँ पर जो ओपनिंग और क्लोजिंग होती है वाल्व की, वो कैम लोब्स की मदद से होती है जो camshaft पर लगे होते हैं। इसके बाद बात करते हैं वाल्व्स पर सिलेंडर। इसका मतलब ये है कि जो SOHC है, इस केस में पर सिलेंडर दो वाल्व्स भी हो सकते हैं, जिसमें एक इंटेक वाल्व होगा तो दूसरा एग्जॉस्ट वाल्व होगा। जो दूसरा एक अरेंजमेंट और है three valves per cylinder. Three valves per cylinder का मतलब है कि इसमें हम दो इंटेक वाल्व और एक एग्जॉस्ट वाल्व की अरेंजमेंट को भी यूज कर सकते हैं। इसके अतिरिक्त four valves per engine cylinder, मतलब कि इसमें हम दो इंटेक वाल्व और दो एग्जॉस्ट वाल्व का इस्तेमाल कर सकते हैं। ये अरेंजमेंट इसमें हम यूज कर सकते हैं वाल्व्स की। लेकिन जो DOHC है, इसमें हम सिर्फ फोर वाल्व्स पर सिलेंडर, मतलब दो इंटेक वाल्व और दो एग्जॉस्ट वाल्व की अरेंजमेंट का इसमें हम इस्तेमाल करते हैं पर सिलेंडर। अब बात करते हैं डिज़ाइन की, डिज़ाइन सिंपल ओवरहेड camshaft का जो डिज़ाइन है वो इतना ज़्यादा कॉम्प्लेक्स नहीं होता, लेकिन जो dual overhead camshaft है इसका डिज़ाइन में कॉम्प्लेक्सिटी होती है। इसके बाद बात करते हैं वाल्व टाइमिंग की। वाल्व टाइमिंग की बात करें, single overhead camshaft के केस में जो वाल्व टाइमिंग है वो डिस्टर्ब्ड हो, डिस्टर्ब्ड हो जाती है। और इसके अतिरिक्त अगर हम बात करें जो dual overhead camshaft है, इस केस में वाल्व टाइमिंग अच्छी रहती है, डिस्टर्ब नहीं होती। Valve train mass, SOHC के केस में जो वाल्व ट्रेन मास होता है वो कम होता है, जबकि dual overhead camshaft में वो ज़्यादा होता है। टॉर्क की अगर बात करते हैं, इनिशियल टॉर्क SOHC के केस में ज़्यादा प्रोड्यूस होता है, जबकि dual overhead camshaft के केस में कम प्रोड्यूस होता है। एयर फ्लो की अगर हम बात करते हैं, single overhead camshaft में एयर फ्लो कम होता है कम्बशन चैम्बर में, जबकि जो dual overhead camshaft है इसमें ज़्यादा होता है, क्योंकि dual overhead camshaft के प्रयोग से जो वाल्व की जो लिफ्ट है वो हमें बढ़िया मिलती है, जिसके परिणाम स्वरूप कंबशन चैम्बर में हमें इम्प्रूव्ड एयर फ्लो मिलता है SOHC के कंपैरिजन में। और एयर फ्लो रिस्ट्रिक्शन कम होने के कारण DOHC जो इंजन होता है उसमें कम डिस्प्लेसमेंट होती है, जिससे ज़्यादा हॉर्स पावर जनरेट होती है। उसके बाद बात करते हैं परफॉर्मेंस। अब परफॉर्मेंस की बात करें, जो DOHC है तो इम्प्रूव्ड वर्जन है SHOHC का, तो DOHC की परफॉर्मेंस ज़्यादा बढ़िया होती है as comparison to SOHC। Weight की बात करते हैं तो single overhead camshaft का जो वेट है वो कम होता है, और जो dual overhead camshaft है इसमें ज़्यादा नंबर ऑफ कंपोनेंट्स का इस्तेमाल किया जाता है, जिसके परिणाम स्वरूप इसका वेट ज़्यादा होता है। मेंटेनेंस की अगर बात करते हैं, मेंटेनेंस single overhead camshaft की मेंटेनेंस करना आसान होता है इन केस ऑफ फेलियर, लेकिन DOHC के केस में ज़्यादा कंपोनेंट होते हैं, डिज़ाइन कॉम्प्लेक्सिटी होने के कारण इसकी मेंटेनेंस करने में टाइम भी ज़्यादा लगता है और थोड़ा सा ज़्यादा कॉस्टली भी होता है। नॉइस की बात करते हैं, जो ऑपरेशन होता है, जो वर्किंग होती है SOHC के केस में, इस केस में नॉइस थोड़ा ज़्यादा प्रोड्यूस होता है, जबकि DOHC के केस में वर्किंग के दौरान नॉइस बहुत ही कम प्रोड्यूस होता है। Spark plug लोकेशन की अगर हम बात करें, जैसा कि हम इस डायग्राम में देखें, जो single overhead camshaft है वो एक प्रकार से सेंटर में लगी होती है, तो इस केस में Spark plug को माउंट करने में थोड़ी दिक्कत रहती है, और इस केस में जो टॉप ऑफ जो cylinder head है वहां पर Spark plug को माउंट किया जाता है। लेकिन DOHC के केस में जो camshaft है वो अगर हम देखें वो एक प्रकार से कॉर्नर पे लगी होती हैं, बीच में पूरा स्पेस होता है और Spark plug को बहुत ही बढ़िया तरीके से माउंट किया जा सकता है। कॉस्ट की अगर हम बात करते हैं, जो single overhead camshaft है इसकी कॉस्ट कम होती है, जबकि dual overhead camshaft की कॉस्ट है जो वो ज़्यादा होती है। तो दोस्तों जो DOHC है एक प्रकार से इसे बाद में बनाया गया है, तो इसकी जो वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी है वो भी ज़्यादा होती है। तो आज हमने इस वीडियो में आपके साथ डिस्कस किया single overhead camshaft और dual overhead camshaft के बीच में क्या-क्या डिफरेंसेस होते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा आप इसको लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ, स्टूडेंट्स के साथ। जल्दी हाजिर होते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे।